प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है टीकमगढ़ जिले की चिट्ठी। आलेख भवन जैन, वाचक स्वर संयुक्ता बैनर्जी। टीकमगढ़ जिले में इस बार अल्प वर्षा के चलते किसान चिंतित हैं। किसान खरीफ बोनी पूरी करने के लिए अच्छी बारिश का इंतजार कर रहे हैं। जिले में दो लाख इकतीस हजार हेक्टेयर में खरीफ की बोनी का लक्ष्य रखा गया है। किसानों ने अब तक चौहत्तर फीसदी बोनी कर ली है। कृषि उप संचालक के अनुसार जिले में मुख्य रूप से उड़द, मूंग, ज्वार, मक्का, अरहर की फसलें होती हैं। पिछले दिनों जिले में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव और नगरीय निकाय के चुनाव शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न हो गए। एक नगर पालिका सहित सात नगर परिषदों में दो चरणों में चुनाव हुए थे। चुनाव परिणामों में सत्ताईस वार्ड पार्षदों वाली टीकमगढ़ नगर पालिका में सर्वाधिक चौदह पार्षद कांग्रेस पार्टी के जीते हैं, जबकि भाजपा के दस और तीन निर्दलीय पार्षद चुनाव जीते। हालांकि जिले की सात नगर परिषदों में भाजपा का दबदबा कायम रहा। टीकमगढ़ जिला कलेक्टर ने पिछले दिनों तिरंगा कार्यक्रम के आयोजन के संबंध में बैठक आयोजित की। बैठक में उन्होंने बताया कि देशभक्ति और राष्ट्रीय ध्वज के बारे में जागरूकता उत्पन्न करने के लिए ग्यारह से सत्रह अगस्त की अवधि में हर घर तिरंगा अभियान चलाया जाएगा। टीकमगढ़ कृषि विज्ञान केन्द्र में पिछले दिनों पौधरोपण कार्यक्रम के दौरान फलदार और औषधीय पौधे लगाए गए। साथ ही कृषक भवन के चारों तरफ लगी गाजर घास को निकालकर स्वच्छता का संदेश दिया गया। डेंगू रोग से बचाव और उस पर नियंत्रण के लिए लोगों में जागरूकता लाने के उद्देश्य से जिले में डेंगू नियंत्रण रथ निकाला गया है। पिछले दिनों मुख्य चिकित्सा जिला अधिकारी ने हरी झंडी दिखाकर रथ को रवाना किया। ये रथ ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों को डेंगू रोग के संबंध में जानकारी देगा। पिछले दिनों जिला अस्पताल में जिला स्तरीय दस्तक अभियान कार्यशाला आयोजित की गई। गौरतलब है कि जिले में इन दिनों दस्तक अभियान चलाया जा रहा है। इस दौरान दस्तक दल घर घर जाकर शून्य से पांच साल तक के बच्चों में रोग की पहचान करेंगे और उनके उपचार की व्यवस्था करेंगे। टीकमगढ़ जिले में कोविड रोधी सतर्कता डोज का अभियान चलाया जा रहा है। द्वितीय डोज के छह महीने बाद सतर्कता डोज दिए जाने का निर्णय लिया गया है। जिले की सभी शासकीय अस्पतालों में टीकाकरण केन्द्र बनाए गए हैं। टीकमगढ़ में तेरह अगस्त को राष्ट्रीय लोक अदालत आयोजित की जाएगी। इसके सफल आयोजन के लिए पिछले दिनों प्रधान जिला और सत्र न्यायाधीश हितेन्द्र सिंह सिसोदिया की अध्यक्षता में एक बैठक की गई। बैठक में निर्णय लिया गया कि आपसी सुलह समझौते के आधार पर अधिक से अधिक मामलों का निपटारा किया जाए। अब टीकमगढ़ जिले के किसान अपनी फसल की जानकारी इंटरनेट के माध्यम से दर्ज करा सकते हैं। इसके लिए उन्हें गूगल प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। इस संबंध में कृषि उप संचालक बताते हैं कि ऐप के जरिए खेत की फोटो के साथ किसान फसलों की जानकारी दर्ज कर सकते हैं। फसल बीमा योजना और अन्य योजनाओं का लाभ लेने के लिए पंद्रह अगस्त तक फसलों की जानकारी अपलोड करना आवश्यक है। पिछले दिनों जबलपुर जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से संबद्ध टीकमगढ़ कृषि विज्ञान केन्द्र में भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का स्थापना दिवस मनाया गया।
इस दौरान केंद्रीय कृषि कल्याण और कृषि विकास मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर का संदेश ऑनलाइन प्रसारित किया गया। इस अवसर पर किसानों की सफलता की कहानी पर तैयार की गई किताब को विमोचित भी किया गया। कार्यक्रम के दौरान केंद्र के वैज्ञानिकों ने मशरूम उत्पादन के लिए महिलाओं के समूह बनाने की जानकारी दी। इस अवसर पर उपस्थित लोगों को पोषण वाटिका का महत्व बताया गया और वाटिका के लिए निःशुल्क सब्जी किट वितरित की गई। सावन के महीने में इन दिनों जिले के प्रसिद्ध कुंडेश्वर शिवधाम में सुबह से ही भक्तों का तांता लग जाता है। यहां सोमवार के दिन भगवान भोलेनाथ की पूजा अर्चना के लिए श्रद्धालु बड़ी संख्या में पहुंच रहे हैं। मातृभक्ति संगठन ने एक व्यक्ति एक वृक्ष अभियान की शुरुआत भी की है। अभियान के तहत मामौन पहाड़ी पर फल और फूलदार पौधे लगाए जा रहे हैं। जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।